Hello everyone, welcome to my channel. Number game, numbers हमारे जीवन के साथ और इस पूरे ब्रह्मांड में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। हर नंबर की एक एनर्जी होती है और वो नंबर हर जगह, हर फील्ड में, जीवन में हर तरफ आपको हर काम में इनकी ज़रूरत पड़ती है। यानी नंबर्स हमारे लिए उतने ही महत्वपूर्ण जितनी की हवा, जितना की पानी जिंदा रहने के लिए। ये नंबर्स हमेशा आजीवन जब तक हम जिंदा रहते हैं ये नंबर्स हमारे साथ जुड़े रहते हैं। कभी किसी राइटर ने अगर पुस्तकें लिखी तो कितनी पुस्तकें लिखी, किसी ने पिक्चर साइन किए तो कितने पिक्चर साइन किए, किसी ने अगर न्यूज़ चैनल पर अगर न्यूज़ दिखला रहे हैं कितनी बार उस न्यूज़ को दिखलाया गया, या अगर आपने अपने जीवन में जॉब चेंज किया या बिजनेस किया तो उसमें कितने का घाटा हुआ, कितने का नुकसान हुआ, कितने रुपए मिल रहे हैं, यानी घूम फिर कर बात नंबर्स पर आ जाती है। तो इन शॉर्ट मैं कहना चाहती हूँ कि नंबर्स का हमारे जीवन के साथ एक अलग ही जुड़ाव है, ऐसा रिश्ता जो कभी भी टूट नहीं सकता। Kalki Avatar के डिवाइन mission में भी नंबर्स बहुत बड़ा रोल प्ले करेंगे। चाहे तो वो नंबर्स तारीख में हो, चाहे तो वो नंबर्स ईयर के रूप में हो, चाहे तो वो नंबर्स भक्तों की संख्या को लेकर हो, चाहे तो वो नंबर kalyug और सतयुग खत्म होने के बीच के समय को लेकर हो। यानी Kalki Avatar का जो mission है उसमें भी number game बहुत बड़ा गेम है। क्या कोई एग्जैक्टली वो फिगर बतला सकता है कि कब कितने लोग इस धरती को छोड़ेंगे, कब किस महाविनाश के चलते किन लोगों को इस धरती से जाना होगा, कब कितनी आत्माएं धरती पर उतरेंगी, आत्माओं का आना और जाना ये Kalki Avatar पर ही निर्भर करेगा, क्योंकि kalyug के वही मानव अवतार हैं। ऐसे मानव अवतार जो युग परिवर्तन करने के लिए ही इस धरती पर अवतरित हुए हैं और उनके साथ हैं उनके गुरु परशुराम, जो साक्षात विष्णु भगवान की एनर्जी जिनमें है, और शिव आदि शक्ति जिनका आशीर्वाद, जिनका गाइडलाइन Kalki Avatar के साथ आजीवन रहेगा।
Kalki Avatar के साथ कितने भक्त जुड़ेंगे? असली भक्त यानी जो दिखावा नहीं करेंगे बल्कि प्योर सोल्स वाले होंगे। यूं तो उनके भक्त, भक्त के नाम पर ऐसे लोग होंगे जो मुंह में राम और बगल में छुरी, क्योंकि आजकल ऐसे भक्तों की कमी नहीं है जो स्वार्थ पूर्ति के हेतु मंदिर भी पहुंच जाते हैं और यदि उनका स्वार्थ पूर्ण नहीं हुआ तो उन्हीं ईश्वर को, उन्हीं आराध्य को दोष भी देने लगते हैं कि वो पार्शियलिटी करते हैं। तो Kalki Avatar को भी ब्लेम गेम के चक्कर में फंसना पड़ेगा। अब मैं बतलाने जा रही हूँ जो ईयर्स एस्ट्रोलॉजर्स प्रेडिक्ट करते हैं या जो बतलाए जाते हैं उनके mission को लेकर, क्या एग्जैक्टली उनके सीक्रेट्स को, उनके number game के सस्पेंस को रिवील करना इतना आसान है? क्योंकि Kalki Avatar भले ही मानव अवतार है लेकिन हम लोगों से कहीं अलग। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार राम जी थे, कृष्ण जी थे या विष्णु भगवान के सारे अवतार, जितने भी अवतार हुए हैं। वामन अवतार को सब लोगों ने एक बालक समझा, लेकिन वामन अवतार भी अपने आप में ऐसे कारनामे करते थे कि किसी को पता भी नहीं चलता था कि वो छोटा सा बालक कब कौन सा करिश्मा दिखा दे। कितने भक्त उनके डिवाइन mission को आगे बढ़ाएंगे, इसकी संख्या भविष्य मलिका अच्युतानंद द्वारा रचित भविष्य मलिका में उसकी संख्या लिखी हुई है 2999, जो उनके असली भक्त होंगे ये भविष्य मलिका को पढ़ने वाले या जो भविष्य मलिका अब बाजार में है, जिनकी रचना अच्युतानंद ने की, जिन भविष्य मलिका के ग्रंथों की रचना वो करीब 1 लाख से ऊपर है। और असली भविष्य मलिका जो ताम्रपत्र पर लिखी गई है उसे कहीं छिपा दिया गया है, क्योंकि उनमें ऐसी बातें हैं जो कलयुग में लोगों के सामने न लाना ही उचित है। लेकिन जो भविष्य मलिका लोगों के हाथों में आज आ गई हैं, क्या उनमें जो नंबर दिए गए हैं या जो बतलाए जा रहे हैं कि 2999, क्या इतने ही भक्त Kalki Avatar के डिवाइन mission को आगे बढ़ाएंगे? इसका क्या प्रूफ है? हो सकता है 3000 भी हो, हो सकता है 3500 भी हो। इसका क्या प्रमाण है कि 2999 ही भक्त उस काम को आगे बढ़ाएंगे? ये तो Kalki Avatar ही जाने और उनके कनेक्टेड, जो उनसे कनेक्टेड रहेंगे वो भक्तगण ही जाने। और तीसरी बात, विश्वास की है कि हम कितना अधिक इस बात पर विश्वास करते हैं कि जो अच्युतानंद ने बातें हम लोगों के लिए 500 वर्ष पहले लिख दी थी और जो आज हम लोगों के बीच पहुंच रही है। दूसरी बात, एक भक्त की, एक भक्त की गणना हो गई कि 2999। इसके अलावा चौंसठ करोड़ लोग ही सतयुग में जाएंगे, जिसमें भी बाइफर्केशन दिया हुआ है कि इंडिया से कितने जाएंगे और बाकी के यहाँ से कितने जाएंगे। तो ये भी जो बाइफर्केशन दिया हुआ है या चौंसठ करोड़ लोग जो जाएंगे, ये भी वही आत्माएं एक्सपीरियंस करेंगी, वही आत्माएं उन चीज़ों का अनुभव करेंगी जो सतयुग में जाएंगे। अब चौंसठ करोड़ ही जा रही हैं या पैंसठ करोड़ या तिरसठ करोड़ या बासठ करोड़ या चालीस करोड़, सब लोग आज इस बात पर बहस करते हुए अपना अपना नंबर्स बतला देते हैं कि नहीं नहीं इतना नहीं इतना, नहीं नहीं इतना नहीं इतना। लेकिन वास्तव में Kalki Avatar कितने लोगों को, किन आत्माओं को सतयुग में प्रवेश करने की अनुमति देंगे, ये Kalki Avatar ही बेहतर तरीके से बतला सकते हैं। जो इनविजिबल हैं और जो विजिबल होंगे तो भी ऐसे लोगों को नहीं दिखलाई पड़ेंगे जिनके कर्म सही नहीं हैं। यानी किसी ना किसी संकेत के माध्यम से, किसी सिग्नल के माध्यम से, सूक्ष्म रूप में, सपनों के माध्यम से, चाहे किसी तरह उनका जैसे मन होगा वो लोगों के साथ, प्योर सोल्स के साथ या अपने भक्तों के साथ कनेक्शन बनाएंगे। तो कितने भक्त, एग्जैक्ट नंबर ये बतलाना हंड्रेड परसेंट मुहर लगा देना कि नहीं इतने ही लोग उनके भक्त होंगे जो उनके काम को आगे बढ़ाएंगे, या इतने ही लोग सतयुग में जाएंगे, या तीसरा पॉइंट, इसी साल ये काम होगा, ये बतलाना भी अगर हम लोग उस पर मुहर लगा देते हैं अपनी, तो ये अन्याय होगा। और Kalki Avatar के mission में किसी भी इंसान के द्वारा इंटरफियर करना या अपनी तरफ से उन बातों पर मुहर लगा देना ये सही नहीं हो सकता, क्योंकि हम इंसान चाहे हमारी पहुंच जितनी भी ऊपर तक पहुंच जाए, Kalki Avatar से तो आगे हम निकल ही नहीं सकते। तो number game में Kalki Avatar भी उलझा देंगे इस धरती के मनुष्यों को।
सभी लोग अपने अपने बौद्धिक स्तर पर, अपने विजडम के अकॉर्डिंग, अपने अवेकनिंग के अकॉर्डिंग हर कोई दावा करेगा, लेकिन उन दावों में ही Kalki Avatar एक ऐसा भूल भुलैया ला देंगे कि जो आत्माएं उनके साथ सतयुग में प्रवेश करेंगी वही असलियत जान पाएंगी कि कौन सा फेज चल रहा है महाविनाश का, किस प्रकार महाप्रलय हुआ, कौन-कौन से एलिमेंट्स उस समय एक्टिव हुए, कितने उनके भक्त बने, किन लोगों ने उनके डिवाइन mission को आगे बढ़ाया, कितने लोग सतयुग में पहुंचे और कौन सा साल किस वजह से मेमोरेबल बना। बाकी आत्माएं जब उनकी आंखों के सामने वो चीज़ घटित होगी तभी उनको अनुभव होगा कि किस प्रकार से Kalki Avatar के mission का काम आगे बढ़ रहा है। और जो लोग सच में अवेकनिंग की राह पर चल पड़े होंगे उनको कुछ-कुछ संकेत समय-समय पर मिलता रहेगा, जिसके द्वारा उन्हें पता चलेगा कि इस तरह से ये घटना होने वाली है, लेकिन उसमें भी 100% नहीं बतलाया जाएगा। और जिसको पता होगा, ऐसे लोग जो अवेकनिंग की चरम काष्ठा पर पहुंच चुके हैं, बहुत ही प्योर सोल्स हैं, उन्हें पता होने के बावजूद भी उनके मुंह से वो करेक्ट बात नहीं निकलेगी, क्योंकि ऐसा करने की मनाही होती है। डिवाइन कभी भी नहीं चाहते कि उनके सीक्रेट्स एक कॉमन इंसान तक पहुंचे, क्योंकि डिवाइन के काम करने का तरीका हम मनुष्यों से कहीं अलग होता है। Thank you very much for watching my video.